So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC लिमिटेड की। सो ITC लिमिटेड में हमने कल ही कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स को डिस्कस किया था और उन लेवल्स में हमने क्लियर कह दिया था कि एक pole and flag type pattern create हो रहा है। जिस तरीके से यहाँ पर परसों के दिन तेज़ी हमें देखने को मिली थी, वही तेज़ी हमें आज भी देखने को मिल सकती है। कल यहाँ पर बिल्कुल एक फ्लैग टाइप पैटर्न क्रिएट हुआ था, उसके बाद हमने बोला था कि एक ब्रेकआउट यहाँ पर आ सकता है और एग्जैक्ट वही हमें देखने को मिला। स्टॉक में एक अच्छी रैली हमें देखने को मिली, अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं। यहाँ पर अगर देखें तो एक हम DIVIDEND स्टॉक को भी डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। यहाँ पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी 426.90 रुपीज़ के लेवल पे, 10.90 रुपीज़ के अराउंड तक आप देखोगे तो एक अच्छी बढ़त देखने को मिली है 2.632% के बेसिस पे। और यहाँ पर उम्मीद है कि स्टॉक 450 रुपये का जो ये लेवल है इसे भी अचीव करेगा, क्योंकि कई बड़े फर्म्स का यहाँ पर ये टारगेट दिया गया है और कई इन्वेस्टर्स का मानना है कि ये 500 तक भी जा सकता है, बट ऐसा नहीं है। कुछ चीज़ें हैं जो ITC को नीचे लेकर आ सकती है, जैसे यहाँ पर अगर इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आते हैं उसके साथ DIVIDEND भी आएगा, उसके बाद स्टॉक में यहाँ पर ये भले ही 450 के अराउंड जाएगा, बट जब तक DIVIDEND की एक्स डेट नहीं आती तब तक ये शेयर तब तक वहाँ 450 के अराउंड ट्रेड करेगा, बट उसके बाद एक फॉल देखने को हमें मिल सकता है। यहाँ पर 5 दिन में आप देखोगे तो इक्कीस रुपये तक इस शेयर ने रिटर्न दे दिए है। उसके बाद एक महीने में स्टॉक यहाँ पर चवालीस रुपये के अराउंड तक की रैली बता चुका है। फिर उसके बाद छः महीने में अठहत्तर रुपये तक ये शेयर बढ़ चुका है। यहाँ पर पहले एक रेंज क्रिएट करता था, उसके बाद उस रेंज का ब्रेकआउट हमें दे देता था। उसके बाद आप खुद ही देख सकते हो क्या रिटर्न हमें देखने को मिले हैं। नीचे से आप देखोगे तो बिल्कुल एक राइजिंग वेज टाइप चैनल इसने क्रिएट किया था। उसके बाद स्टॉक ने सपोर्ट लेके अच्छे रिटर्न्स देने स्टार्ट कर दिए, अच्छे लेवल्स यहाँ पर क्रिएट हुए हैं। साथ ही अगर देखें स्टॉक में कुछ न्यूज़ भी हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर ITC ने अपना एक नया ब्रांड, यहाँ पर नया ब्रांड कैंपेन लॉन्च किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि जो उनका यिप्पी था, सनफेस्ट यिप्पी, उनमें उन्होंने कुछ चेंजेस यहाँ पर किए हैं। यहाँ पर आप देखोगे ITC Sunfeast Yippee has launch its new brand proposition why just be happy when you can be Yippee. So guys, इस तरीके से ITC आगे अपने जो बिजनेसेस है उसे एक्सपांड कर रहा है। वही अगर देखें उन्होंने हाल ही में अपना जो होटल सेगमेंट है उसमें 3 स्टेट में नई प्रॉपर्टीज़ बाय की हैं, जिससे स्टॉक में और एक बड़ा जंप आया और उसके बाद एक कुछ न्यूज़ सामने आ रही है। यहाँ पर वॉल्यूम की बात कर ले तो 90 लाख के अराउंड तक की डिलीवरीज आज भी शेयर में उठाएगी। यस्टरडे की बात करें तो 1 करोड़ के अराउंड तक की डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई थी और 78 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी हमें देखने को मिला।
यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर हम देखें तो 74 परसेंट लोग हैं जो इस शेयर में बाय करने के लिए कह रहे हैं, एट परसेंट लोग हैं जो यहाँ पर होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। टोटल नंबर्स अगर देखा जाए तो 82 परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में आपको बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आ जाएंगे और सिर्फ 18 परसेंट लोग ही हैं जो स्टॉक में सेल करने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पर क्या ITC में DIVIDEND मिलेगा? तो इसका आंसर है बिल्कुल यस, क्योंकि क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स का सीजन स्टार्ट हो गया है, कई कंपनीज ने अपने रिजल्ट्स अनाउंस कर दिए हैं। बट एफएमसीजी सेक्टर की अगर बात करें तो अभी कोई भी कंपनी ने एचयूएल के अलावा कोई भी कंपनी ने यहाँ पर रिजल्ट अनाउंस नहीं किया है और एचयूएल ने हाल ही में DIVIDEND भी दिया है, तो कई लोगों को उम्मीद है कि ITC भी यहाँ पर DIVIDEND देगा। यहाँ पर इसकी DIVIDEND हिस्ट्री को भी अगर देखें 2021 में इसने फरवरी में DIVIDEND दिया, फिर उसके बाद जून में DIVIDEND दिया था। फिर बारी आती है 2022 के, फरवरी में DIVIDEND दे चुका था, फिर मई में DIVIDEND दिया, फिर अब आता है 2023 फरवरी में DIVIDEND दे चुका है। अब या तो ये मई के मंथ में DIVIDEND देगा या फिर जून के मंथ में। तो यहाँ पर जब भी DIVIDEND हमें मिलेगा स्टॉक यहाँ पर इजी तरीके से 450 का लेवल अचीव कर सकता है। बड़े आगे अब बात करते हैं इसके लेवल्स की। लेवल्स में आप देखोगे कल ही हमने इस लेवल को यहाँ पर डिस्कस किया था, इस पैटर्न को हमने डिस्कस किया था। यहाँ पर हमने कहा था कि एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट हो रहा है। ब्रेकआउट के बाद इजी तरीके से यहाँ पर ये शेयर 417 के अराउंड तक के टारगेट अचीव कर लेगा और उसके बाद यहाँ पर एक गिरावट आ सकती है। यहाँ पर अगर देखें ये चार सौ अठारह रुपये के अराउंड तक का लेवल इसने अचीव किया, उसके बाद एक फॉल क्रिएट हुआ। बट यहाँ पर हमने पहले भी क्लियर कर दी थी ये चीज़ कि ये सपोर्ट है 414 413 के अराउंड का, यहाँ पर ये सपोर्ट लेगा और बिल्कुल वही लेवल पे सपोर्ट देखने को मिला और उसके बाद तेज़ी हमें देखने को यहाँ पर मिल गई। तो ए लेवल हमने क्यों बोला था, ए लेवल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्यों है 414 का, ये हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो 26, 25 और 27 तारीख के बीच यहाँ पर और एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न ITC में क्रिएट होता हुआ नजर आया। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हुआ और आप देखोगे तो 414 का ही ये लेवल था जहाँ पर इस शेयर ने यहाँ से रिजेक्शन लिए थे। आप देख सकते हो कई बार इस पर्टिकुलर रेंज से रिजेक्शन इन्होंने लिए हैं और यहाँ पर मिला एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट। ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर गया और हमने बोला था कि यहाँ पर सस्टेन जब तक नहीं करता आप बाइंग की ओर नहीं जाना, ऊपर ब्रेकआउट भी मिल जाता है तो भी ये इस लेवल पर टच करने की कोशिश करेगा और आज वही देखने को मिला। स्टॉक ने एग्जैक्ट वही लेवल पे इसने टेस्ट किया इस लेवल को और यहाँ से जो रैली बताई है वो काफ़ी तगड़ी रैली है। जिस तरीके से हमने बोला था कि पॉलन फ्लैग में जो रैली हमें पहले देखने को मिलती है वही रैली एक पर्टिकुलर ब्रेकआउट के बाद हमें देखने को मिल जाती है और वही चीज़ हमें देखने को मिली। स्टॉक ने 414 के लेवल से सीधा चार सौ सत्ताईस रुपये तक का हाई लगा दिया। एंडिंग में यहाँ पर अगर देखें मार्केट क्लोज होते होते ग्यारह रुपये तक के रिटर्न ये शेयर दे चुका था।
यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें, यानी वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल स्टॉक में क्रिएट होता है। ब्रेकआउट के बाद ये शेयर ऊपर गया, सस्टेन किया, फिर हाई, फिर सस्टेन किया, फिर हाई लगाया, फिर सस्टेन कर रहा है, फिर हाई लगा रहा है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो स्टॉक में एक रेंज क्रिएट हो रही है जिसे हाई राइज कहता है। हाई राइज यहाँ पर लगते जा रहा है और बिल्कुल यहाँ पर मैंने कल भी एक चीज़ कही थी कि जब तक ये स्ट्रेट लाइन को ब्रेक नहीं करता आप पॉजिटिव रहना, क्योंकि यहाँ पर इस स्ट्रेट लाइन पे कहीं ना कहीं सपोर्ट लेने आएगा। तो यहाँ पर जब आप स्टॉक में कुछ भी एक न्यूज़ आती है, कोई नेगेटिव न्यूज़ आती है, तभी स्टॉक में गिरावट आएगी और ये चार सौ एक रुपये के लेवल पे फिर से हमें एक मौका मिलेगा बाइंग करने के लिए, क्योंकि ITC में अभी भी ऊपर से एक प्रॉफिट बुकिंग हमें नहीं देखने को मिली है। यहाँ पर आप देखोगे तो फोर आवर के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में यहाँ से हमें रिजेक्शन देखने को मिले हैं, फिर यहाँ से रिजेक्शन देखने को मिले हैं और फिर यहाँ पर मिला एक ब्रेकआउट। ब्रेकआउट के बाद ये शेयर ऊपर गया, सस्टेन किया, एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल, फिर ऊपर मोमेंटम। यहाँ पर भी एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल बनाया था, तब भी हमने बोला था बाय करने के लिए। 368 का लेवल था, तब भी हमने बोला था कि यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, आप बाइंग की ओर जा सकते हो। उसके बाद के रिटर्न जो है आपके सामने है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे तो बड़े टाइम फ्रेम पर यानी वन मंथ के टाइम फ्रेम पर भी स्टॉक में यहाँ से गिरावट थी, यहाँ से गिरावट थी और इन्हीं लेवल को इनने ब्रेक किया था और यही से हमें कंफर्म हो गया था कि एक शेयर में एक अच्छा मोमेंटम आ गया है, हाई राइज यहाँ पर लगने वाला है और वही चीज़ हमें देखने को मिल भी रही है। अब बात कर लेते हैं कैसे शेयर की जो दे रहा है DIVIDEND. स्टॉक का नाम है सुप्रीम पेट्रोकेम लिमिटेड। यहाँ पर आप देखोगे केमिकल सेक्टर की एक कंपनी है, three hundred and eighty two point sixty rupees के अराउंड क्लोजिंग दी है, six point zero five rupees के अराउंड तक के रिटर्न है one point sixty one percent के बेसिस पे। और यहाँ पर कंपनी की ओर से दिया जा रहा है DIVIDEND. यहाँ पर आप देख सकते हो सात रुपये पर इक्विटी शेयर का DIVIDEND आपको मिलने वाला है। फाइनल DIVIDEND है सत्ताईस जून दो हज़ार तेईस से पहले बाय करना होगा, तभी आपको ये DIVIDEND का बेनिफिट मिलेगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.